Hloo frnd, mai hun kusum, मेरे किचन में आपका मोस्ट welcome है। आज मैं dahi bhindi बनाने जा रही हूँ। इसको बनाने में मात्र 10 मिनट समय लगते हैं और बहुत ही टेस्टी बनती है, झटपट बन भी जाती है। तो चलिए पहले मैं मसाला तैयार करती हूँ। मसाला तैयार करने के लिए अदरक ली हूँ, एक इंच अदरक के टुकड़े हैं, छः से सात कलियाँ लहसुन के हैं। आप सब्जी अकॉर्डिंग अपने मसाले को तैयार कर सकते हैं। उसके बाद हाफ चम्मच जीरा और हाफ चम्मच में गोल मिर्च, यानी कि 10 से 12 गोल मिर्च और एक बड़े साइज का प्याज ली हूँ। मसाला मैं ग्राइंड कर ली हूँ। उसके बाद मैं कढ़ाई में थोड़ा सा दो चम्मच तेल डाल के उसके बाद भिंडी को मैं लंबे थोड़े से काटी हूँ। आप इसे थोड़ा और छोटे भी काट सकते हैं या जैसे आपको पसंद आप इसे काट सकते हैं। इसको कट करने के बाद मैं इसे थोड़ा फ्राई कर लेती हूँ गोल्डन ब्राउन होने तक, और धीमे आंच में फ्राई करना है ताकि ये थोड़ा सॉफ्ट भी हो जाए। और ये सॉफ्ट हो जाने के बाद मैं इसे एक बर्तन में निकाल ली हूँ। उसी कढ़ाई में मैं थोड़ा और तेल डाल के मसाले को तैयार कर लूँगी। अब इसमें दो चम्मच तेल डाल के अब मैं मसाले तैयार करूँगी। तो मसाले तो उसके बाद मैं इसमें थोड़ा सा जीरा डाल दी हूँ। जीरा अच्छे से ये चटक गया है तो मैं करी पत्ता डाल दी हूँ, थोड़ा सा हींग डाली हूँ मैं। उसके बाद जो मसाले तैयार करके रखी थी उसको मैं डाल दी हूँ। अच्छे से भुन जाने के बाद मसाले को धीमे आंच में भुने तो सब्जी टेस्टी बनती है। तेज़ आंच में अच्छे से मसाले नहीं भून पाते। मैं एक टमाटर डाली हूँ इसमें, आप चाहें तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं या नहीं भी डाल सकते हैं। अब जो सूखे मसाले होते हैं, जो बेसिक मसाले, मैं उसको डाल देती हूँ। हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और इसमें मिर्ची पाउडर डाल दी हूँ। उसके बाद थोड़ा सा कलर के लिए मैं काश्मीरी मिर्च डाल दी हूँ। उसके बाद मसाले से देखिए अच्छे से भून जाने के बाद मैं इसे तेल अलग हो जाने तक भुनी हूँ। उसके बाद तीन से चार चम्मच इसमें दही डाल दी हूँ। दही को अच्छे से फेंट के डालना है। डालने के बाद दही से जब बबल आने लगे तो इसे कवर कर देना है और इसे अच्छे से पका लेना है। ये देखिए अच्छे से पक चुकी है, इससे बहुत ही अच्छी स्मेल आ रही है। तो अब मैं इसमें भिंडी डाल देती हूँ।
भिंडी भी अच्छे से इसके साथ एक मिनट में भून लूँगी। उसके बाद नमक स्वाद के अनुसार मैं डाल दी हूँ। थोड़ा सा मैं इसमें पानी डाल देती हूँ। आप चाहें तो सूखा भी बना सकते हैं, पानी डालने की कोई ज़रूरत नहीं है। या थोड़ा सा आप ग्रेवी रखना चाहते हैं तो थोड़ा सा पानी डाल सकते हैं। अब ये भिंडी अच्छे से सॉफ्ट हो गई है। दो मिनट और पका लेती हूँ इसको। थोड़ा सा इसमें कसूरी मेथी डाल दी हूँ, इससे बहुत अच्छी इसकी टेस्ट हो जाएगी। इसके टेस्ट में चार चाँद लग जाएगी। तो कसूरी मेथी आप ज़रूर लास्ट में डालें। तो ये इसका पानी भी अच्छे से सूख गया है और थोड़ा बहुत ग्रेवी दिख रहा है। ये ठंडा हो जाने के बाद ये गाढ़ी हो जाएगी। और थोड़ा सा मैं इसमें लास्ट में धनिया पत्ती डाल देती हूँ। अब मेरा सब्जी तैयार हो चुका है। ये बहुत ही टेस्टी और जल्दी बनने वाली सब्जी है। आप झटपट से बना सकते हैं इसको। ये आप रोटी के साथ, पराठे के साथ खाइए, बहुत ही अच्छी लगेगी। वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पे न्यू है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.